इस बात बिल्कुल सही भी है ना कि भाई रोज जिसका नाम लेकर हम लोगों को ये लोग घेरने का काम करते थे अडानी अमबानी रोज ऐसी बाते करते थे तो क्या कारण है कि चुनाओं के ठीक बीच में आकर इन्होंने उस विशे को ही उढ़ाना बन कर दिया क्या चुनाओं के वक्त इन लोग का ध्यान रखा जाने लगया उन लोगों के द्वारा भाई कुछ तो कारण होगा ना एक लंबे समय से पिछले साल भर से लगातार पार्लियमेंट से लेकर हर मंच से कॉंग्रेस उनके जितने भी घटक दल हैं उनके द्वारा इन नामों का इस्तमाल किया जाता है पर आज इनों ने एकदम इस नाम को लेना छोड़ दिया चुनाओं के बड़ समझा जाता है कि कई लोगों को कई लोगों के द्वारा मदद की जाती है तो क्या ऐसी मदद एक कारण है कि अब आपकी जुबान इन पे बंद हो गई है बड़ भेराल कारण जो भी हो इससे ये बात तो सपश्ट हो गई ना कि भाया जो आरोप आप हम लोगों पे लगाया करते थे वो आरोप भी बे बुनियाद से क्योंकि अब चुनाओं में तो अपने उन विश्यों को उठाया नहीं है हिंदो की संख्या घटी है अगर ऐसा है भी तो चिंता का विश्य है जब हम लोग समावेशी विकास की एक तरह बात करते हैं तो फिर सब एक साथ आगे बढ़ें ये भी जिम्मेदारी सब के उपर होने चाहिए ऐसे में अगर कोई ऐसी जांजकारी सामने आई है तो उसके अलादे हनो लाटो